So, welcome dear students to my channel, Math Learner. In today's video, we are going to discuss this particular problem on AP and HP. Okay, यह question आपका ND 2016 में पूछा गया है. So, what the problem is? Means, यह आपको given information यहाँ पर दी गई है. इसके उपर based आपके तीन problems आपको solve करने हैं. ठीके, तो given information क्या है? Let us see that. Let A, X, Y, Z, B, B in AP. अगर यह AP महोंगे, तो what will happen? Then A, और जो आपका last time है B, इन दोनों का जो sum होगा, it will be equal to twice of the middle term. तो A plus B, middle term क्या है, इसमें Y, तो A plus B हो जाएगा आपका 2Y के बराबर. In the same manner, X plus Z भी आपका किसके बराबर हो जाएगा? 2Y के बराबर. तो इधरी लिख देते हैं, आपका X plus Z. तो यह आपका equation 1 बन गया, ओके? यह equation 1 बन गया है, अगला equation क्या गया है विन आपका? X plus Y plus Z equal to 15. तो X plus Y plus Z 15 है, तो equation 1 कह रहा है, X plus Z आपका 2Y के बराबर है. तो X plus Z को हठा कि 2Y रखेंगे यहाँ पर, तो 2Y plus Y, 3Y, 3Y equal to 15. तो Y की value यहाँ से आजाएगी 5. ओके, यह तो आपका, यहाँ से दूसरी आपका निकल चुका result Y equal to 5. अब अगला क्या गह रहा है? A, P, Q, R and B, B in HP. अगर यह HP में हैं, तो इनका जो reciprocal होगा, वो किसम होंगे AP में. तो A का reciprocal क्या हो जाएगा? 1 upon A, P का reciprocal हो जाएगा 1 upon P and Q का reciprocal 1 upon Q and R का reciprocal 1 upon R and B का reciprocal 1 upon B. यह सारे के सारे किसम हो जाएगे AP में. अगर यह AP महोंगे in the same manner, first or जो आपका last time है, इन दोनों का sum होगा, middle term का twice के बराबर हो जाएगा. So 1 upon A plus 1 upon B will be equal to twice of the middle term that is 2 upon Q. और यह आपका 1 upon P और 1 upon R का sum भी इसी के बराबर होगा, twice of 1 upon Q के बराबर, तो 1 upon P plus 1 upon R. ठीक है, plus 1 upon R. equation second होगे आपका है. और एक चीज़ हमें गिवेन है क्या, P inverse plus Q inverse plus R inverse. तो 1 upon P plus 1 upon Q plus 1 upon R. ठीक है, एक्वाल टो 5 upon 3 है. अब equation 2 को देखिए आप, equation 2 में 1 upon P plus 1 upon R किसके बराबर है? 2 upon Q के बराबर. तो 2 upon 1 upon P plus 1 upon R को अठागे यहाँ पर 2 upon Q रखेंगे, तो you will get 3 upon Q. So 3 upon Q will be equal to 5 upon 3. ओके, तो यहाँ से आपकी Q की value कितनी आजाएगी? 3-3 जा 9 upon 5. तो Q की value भी निकल चुकी है, यहाँ से आपने देखने है equation जो आपका बना था पहले, A plus B, जो आपका पहला equation है, A plus B equal to कितना हो जाएगा आपका? First equation में देखिए आप A plus B, will be equal to आपका twice of Y है, Y कितना था 5, तो 2, 5, 0, 10, A plus B 10 आगिया, equation 2 में जाएगे, equation 2 में था 1 upon A plus 1 upon B, तो 1 upon A plus 1 upon B equal to 2 upon Q है, तो यहाँ से आपका आपका जाएगा, 1 upon A plus 1 upon B equal to 2 upon Q कितना हो जाएगा आपका? Q की value हमने निकाली थी अभी, 9 upon 5, 2 upon Q कितना हो जाएगा आपका? 10 upon 9, 10 upon 9, ठीक है? अब इसको अगर हम देखे हैं, तो यहाँ से क्या आपका आपका आपका? A plus B upon AB equal to 10 upon 9, तो A plus B की value हमने already given है, A plus B कितना था आपका? A plus B is 10, यहाँ पर आपको देखी रहा है, A plus B 10 है, तो 10 upon AB कितना हो जाएगा? 10 upon AB equal to 10 upon 9, तो 10 से 10 cancel हो गया, तो AB कितना आपका? 9, और A plus B कितना था? A plus B था 10, that means A और B की value हमारे निकल चुकी है, क्योंकि अगर इन दो numbers को देखे हैं, A और B, यहाँ पर कह रहा है कि A और B का जो sum है, वो 10 के बराबर हाना चाहिए, दो numbers का sum, और दो number का product 9 होना चाहिए, तो ऐसे क्या possible numbers हो सकते हैं वास, तो 1 plus 9 10 होता है, और 1 into 9 10 होता है, ठीक है ना, या तो A आपका 1 होगा, और B 9 होगा, या उल्टा भी हो सकता है, A आपका 9 हो, और B 1 हो, तो हम A की चीज़ ले लेते हैं, हमें कुछ भी चीज़ यह, तो हमें A की वैलू अगर मैं ले लूँ 1, और B की वैलू ले लेते हैं 9, A की वैलू ले लीज़े, थाकि वो आगे भी हम उसे को चलाते रहेंगे, ठीक है, तो A, B कितना आगे आपका, A, B is 9, तो पहला जो आपका answer है, question, what is the value of A, A, B, इसका answer हो जाएगा आपका, A, B will be equal to 9, तो पहले का answer तो यह होगी है, दूसरे का answer क्या हो, what is the value of X, Y, Z, अब X, Y, Z की value निकालने के लिए, आप क्या करेंगे, अब देखे, शुरू वाला जो आपका given information था, वो क्या था, A, A, X, Y, Z, B, यह किसमे थे, A, B में, ठीक है, अब यहां से हमने, A की value हमने माल लिए, 1, X हमें मालूम नहीं है, X, Y की value हमें मालूम है, that is 5, और Z हमें मालूम नहीं है, और B की value हमें मालूम होगी, 9, ओके, तो X की value निकालने के लिए, हम क्या करेंगे, 1 प्लस 5 अपॉन 2 करेंगे, तो यह X की value निकल जाएगी, ठीक है, X क्योंकि में डिलता हमें, 1 और 5 का, और यह सारे AP में है, 1 प्लस 5 अपॉन 2 कितना हो जाएगा, 6 अपॉन 2, that is 3, X की value 3 आगई, ठीक है, Y की value 5 है, Z की value कितने हो जाएगी, 5 प्लस 9, that is 14, 14 अपॉन 2, that is 7, Z की value भी निकल चुकी है, Y की value यहाँ आप अल्रेडी मालूम है, X, Y, Z, इन तीनों का जो product होगा, what you will get, 3 इन्टो 5 इन्टो 7, तो 5 3 जा 15, 15 7 जा 105, तो जो दूसाला answer है, इसका आपका X, Y, Z की value निकलने थी, पास रह गई, 1 is the value of P, Q, R, तो अब देखें यहाँ पर, एक और जो information था हमारे, जो हमने यहाँ पर लिखा था, 1 upon A, 1 upon P, 1 upon Q, 1 upon R, and 1 upon B, यह किस में थे, AP में, क्योंकि आपका A, P, Q, R, और B, HP में थे, तो 1 upon A, A की value कितने आए थी, 1, 1 माना था हमने, ठीक है न, 9 भी मान सकते थे, बढ़ एक ही लेके वे चलना है, 1 upon P, 1 upon P मालूम नहीं है, 1 upon Q, तो 1 upon Q, Q की value कितने थी हमारे पास, Q की value 9 upon 5 थी, तो 1 upon Q क्या हो जागा, 5 upon 9, ठीक है न, और 1 upon R मालूम नहीं है, 1 upon P हमें मालूम है, क्योंकि B की value मालूम है 9, तो 1 upon 9, तो अब यहां से हम 1 upon P की value निकाल सकते हैं, क्योंकि सारे AP में, तो 1 upon P जो होगा, 1 upon P का जो twice होगा, वो इन दोनों के सम के बराबर होगा, 1 और 5 upon 9 के, तो 1 plus 5 upon 9 कितना हो जागा, 14 upon 9, 9 will be equal to twice of 1 upon P, तो यहां से आपके P की value आगा जाएगी कितनी, 2 से इसको कार जीजिए 7 times, तो P की value आजाएगी आपकी 9 upon 7, ठीक है, इन दा सेम वे, यू केंट फाइंड आट R आलसो, R की value कितनी हो जाएगी भई, यहां से आप देखिए, 5 upon 9 plus 1 upon 9, तो आपका आगी है 6 upon 9, 6 upon 9 will be equal to twice of 1 upon R, तो 2 upon R होगी है, ठीक है, तो इसको अगर हम cancel करें, तो यहां से आजाएगा 2, 3, 6, 3 से यह भी आपका cancel होगा है, 3, 3, 9, तो R की value 3 आगी, ठीक है, P की value कितनी आई थी 9 upon 7, तो हमने क्या निकालता PQR, तो P की value आपकी आई यह, P की value कितनी थी 9 upon 7, इन्टो Q की value कितनी थी आपकी, Q की value 9 upon 5, और R की value 3 होगी, तो इनको multiply करके, what you will get, 9, 9 जा 81, 81, 3 जा, 243 upon 75 जा 35, तो तीसरे वाले का जो answer होजएगा, it will be 243 upon 35, so hope this is clear, thank you for watching the video,